हाय गाइस, मेरा नाम है संदीप और इस वीडियो में हम बात करेंगे लेटेस्ट MIUI SR के क्वार्क एडिशन के बारे में पोको X3 Pro के लिए। एंड वीडियोस क्यों नहीं आ रहे थे, ऑलमोस्ट 26 डेज हो चुके हैं। रीज़न इसका ये है कि यहाँ पे मैं अपना नया घर बना रहा था तो उसकी वजह से बिजी था एंड मे भी कुछ टाइम के बाद फिर से मेरे को जाना पड़ सकता है घर पे, तो होपफुली तब भी यहाँ पे मैं आपके लिए इनएक्टिव रहूँगा। बट जब तक यहाँ पे हूँ आपके लिए वीडियोस आते रहेंगे। सबसे पहले बात करेंगे अबाउट फोन पेज से, तो ये है पोको X3 Pro के लिए MIUI SR का क्वार्क एडिशन जो कि पोर्टेड है पोको F3 से, यानी कि Mi 11X से। और यहाँ पे अगर आप देखोगे ऑल स्पेक्स के अंदर आपको एंड्रॉयड वर्जन 12 मिलेगा और थ्री जी बी मेमोरी एक्सटेंशन है और यहाँ पे एस आर वर्जन आपको मिलता है क्वार्क बीटा। एंड अगर आप एंड्रॉयड सिक्योरिटी अपडेट देखते हो तो वो आपको 2022 10.05 का देखने के लिए मिलेगा। देन पर्फ का कर्नल आपको रोम के अंदर एज इट इज देखने को मिलता है। बाकी यहाँ पर मोनेट थीमिंग वगैरह का सपोर्ट मिलता है, बट उससे इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको यहाँ पर क्या मिलती हैं उसके बारे में आगे बात करेंगे। अगर आप जाते हो MIUI SR customization के अंदर तो यहाँ पे स्विच कंट्रोल है, miui 13 स्टॉक कंट्रोल है, मोनेट ऑन कंट्रोल सेंटर आपको मिलेगा, मोनेट सिस्टम ऐप्स आपको मिलता है। तो जो भी आप यहाँ पे चूज करना चाहते हो वो आपके लिए ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। आप मोनेट को ऑफ भी कर सकते हो। देन प्लेयर स्मार्ट हब का ऑप्शन है एंड ओल्ड कंट्रोल कस्टमाइजेशन आपको मिल जाती है। जो ओल्ड कंट्रोल सेंटर है उसके रिगार्डिंग कस्टमाइजेशन आपको यहाँ पे मिलेंगी। कुछ कंट्रोल सेंटर के मॉड्स आपको मिलेंगे एंड सेम चीजें आपको यहाँ पर न्यू कंट्रोल सेंटर के लिए देखने को मिल जाएंगी। एंड अगर आप यहाँ पर आते हो नोटिफिकेशन के अंदर, बट उससे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ सीक बार कस्टमाइजेशंस आपको ये मिलती हैं। देन अगर आप स्टेटस बार के अंदर आते हो तो यहाँ पे iOS style volume and player आपको देखने को मिलता है कुछ इस तरीके से, सो ये भी आपको मिलेगा। देन अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो ऐसा स्टाइल स्टेटस बार तो वो आपको ऑप्शन मिलता है। इवन अगर आप dual status bar style apply करना चाहते हो तो उसका भी ऑप्शन है। एंड अगर आप चार्जिंग कस्टमाइजेशन के अंदर आते हो तो यहाँ पे आप इसकी कस्टमाइजेशन कर सकते हो, आपको काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। इवन फर्दर आप कलर्स चेंज कर सकते हो। नोटिफिकेशन के अंदर आपको आईड्रॉइड का यहाँ पे नोटिफिकेशन सेंटर मिल जाता है जो कि फिलहाल मैं यूज़ कर रहा हूँ। एंड आप नोटिफिकेशन साउंड को डिसेबल कर सकते हो, ट्रांसपेरेंट नोटिफिकेशन ऑन कर सकते हो, तो काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस आपको मिलते हैं। उसके बाद आप पावर मेन्यू को लॉक स्क्रीन में शो कर सकते हो एंड यहाँ पे पावर मेन्यू के रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा कस्टमाइजेशंस आपको देखने को मिल जाती हैं। एंड अगर आप यहाँ पे जो है miui 13 वाले पावर स्टाइल चॉइसेस के अंदर मोनेट थीमिंग यूज़ करना चाहते हो तो उसका ऑप्शन आपको मिलता है। अदरवाइज आपको कुछ ऐसा ऑप्शन देखने को मिलेगा, या फिर आप डिफॉल्ट पे भी इसको सेटअप कर सकते हो। एंड अगर हम बात करते हैं यहाँ पर dialer and in call customization की, तो ये ऑप्शन आपको मिलेंगे।
Then launcher customization के अंदर आओगे, जीपीयू ट्यूनर है, थर्ड पार्टी लॉन्चर का ऑप्शन आपको मिलेगा और ये आपको रिसेंट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। रिसेंट्स आइकॉन्स आप सेंटर में कर सकते हो एंड नेविगेशन कस्टमाइजेशन के अंदर ये ऑप्शंस आपको मिलते हैं। यहाँ पे जो ऑलमोस्ट यूआई है ना, ये आपको मिलती है एओएसपी से इंस्पायर्ड। और बैटरी कस्टमाइजेशन के अंदर भी आप देखोगे आईओएस का स्टाइल है, बाकी आप देखोगे तो काफी ज्यादा ऑप्शंस आपको मिलेंगे। इवन अगर आप सिग्नल कस्टमाइजेशन के अंदर आते हो तो यहाँ पर आपको इनसेन कस्टमाइजेशंस मिलती हैं और ये सेम चीजें आपने AOSP ROMs के अंदर देखी होगी। इवन वाईफाई आइकॉन्स की कस्टमाइजेशन है, उसके बाद वॉल्टी आइकॉन्स की कस्टमाइजेशन मिलती है, वो वाईफाई आइकॉन्स की भी कस्टमाइजेशन मिलती है। मिसलेनियस में अगर आप आते हो थीम ऐप सर्वर आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सिक्योर ऐप स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है और पल्स सेटिंग्स आपको देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे MIUI SR customizations आपको भर भर के मिलते हैं एंड जो कस्टमाइजेशंस हैं वो काफी प्रीमियम आपको मिलती हैं। MIUI SR customizations के अलावा यहाँ पर Wallpaper एंड पर्सनलाइजेशन का सेक्शन है, जिसमें लाइब्रेरी के अंदर वही सारे वॉलपेपर्स आपको मिलेंगे, कोई ज्यादा एक्स्ट्रा चीजें नहीं मिलती। उसके बाद डिस्प्ले में आपको रिफ्रेश रेट का यूआई Updated मिलता है और इसमें I think आपको 90 हर्ट्ज का भी ऑप्शन मिल जाएगा। Then AI image engine के अंदर ये दो ऑप्शंस आपको मिलेंगे। उसके बाद साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आपको मोनेट थीमिंग मिल जाएगा। मोनेट थीमिंग लेटेस्ट Updated है। साउंड इफेक्ट्स के अंदर आपको ये वाले ऑप्शंस मिलेंगे and notification and control center में आपका जो है ये वाला कंट्रोल सेंटर आपको लेटेस्ट मिलेगा। Then status bar के अंदर आओगे तो यहाँ पे वही सारे ऑप्शंस हैं। होम स्क्रीन के अंदर भी एनिमेशन स्पीड वगैरह का ऑप्शन मिलता है और एनिमेशन स्पीड आप आगे फर्दर कस्टमाइज कर सकते हो और काफी सारे चेंजेस आपको यहाँ पर भी देखने को मिलते हैं जो कि हमने ऑलरेडी काफी वीडियोस के अंदर चेकआउट कर रखे हैं। आइकन शेडोज आपको मिलती है, उसके बाद अरेंज आइटम्स इन रिसेंट्स का ऑप्शन है जिसमें आईओएस स्टाइल आपको मिलता है और स्टाइल 4 भी आपको मिलेगा। एंड आइकॉन्स की I think आपको कस्टमाइजेशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। सो आइकॉन की कस्टमाइजेशन ज़्यादा नहीं मिलती, सब कुछ सिमिलर आपको मिलेगा। Then face unlock, fingerprint सब कुछ आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ स्पेशल फीचर्स हैं इस MIUI SR ROM के। मैं आपको इंपॉर्टेंट चीजें एक बार चेक करवा देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका जो डिवाइस है वो आपको सर्टिफाइड मिलता है और वाइड वैन एल वन आपके लिए प्रेजेंट है। उसके बाद अगर आप यहाँ पर गीक बेंच 5 के स्कोर्स देखना चाहते हो विद गेम टर्बो ऑन और यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड के ऊपर इसको इनेबल किया था तो ये स्कोर्स आपको मिल जाते हैं। उसके बाद थ्री डी मार्क के स्कोर्स आपको ये वाले देखने को मिलते हैं। सेम यहाँ पर भी मैंने जो है उसको इनेबल कर रखा है, गेम टर्बो के अंदर ऐड किया है। एंड अगर आप देखना चाहते हो तो ये आपको चार्जिंग स्पीड मिलती है। चार्जिंग के टाइम में कोई मेजर हीटिंग इश्यूज मेरे को देखने को नहीं मिले, बट हाँ 37 डिग्री के आसपास जब टेम्परेचर था तो जो स्पीड है वो ऑलमोस्ट 2000 मिली एम्पियर के आसपास आ रही थी, तो ये आपको इशू फेस करना पड़ सकता है। और मैं बैटरी कंजप्शन की बात करूंगा तो मैं कल से इसको यूज कर रहा हूं एंड जो एक्टिव ड्रेन है विद गेमिंग तो आप यहाँ पे देखोगे 13% पर आवर के आसपास है।
Idle drain 0.18 percent per hour के आसपास काफ़ी अच्छा आइडल ड्रेन आपको मिलता है और बैटरी कंजप्शन भी काफ़ी अच्छा है इस रोम का। और ये आपको परफॉर्मेंस मिलती है, यानी कि ये सीपीयू थ्रॉटलिंग का ग्राफ है जिसमें 94 परसेंट तक आपका सीपीयू थ्रॉटल होता है। और I don't know कि यहाँ पर जो है फोटोज ऐप के अंदर आपको स्पूफिंग मिलती है या फिर नहीं, फिलहाल मैंने उसको इंस्टॉल नहीं किया, बट अनफॉर्चुनेटली जो स्क्रीन रिकॉर्डर है वो आपको यहाँ पर जो है प्री इंस्टॉल्ड नहीं मिलता, वो रिमूव कर किया हुआ आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आप इसको जो है अपने अकॉर्डिंगली इंस्टॉल कर लेना, आपको पता है MIUI सिस्टम ऐप से, तो यहाँ से आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो एंड उसके बाद ये आपका वर्क करने लग जाएगा गेमिंग के अंदर भी। और जो आपका थीम स्टोर है वो यहाँ पर ग्लोबल वाला वर्किंग आपको मिलता है, तो यहाँ पे एड्स आपको देखने को मिल जाएंगे, आप चेक कर सकते हो। बट जो यूआई है वो आप देखोगे कुछ ऐसी है, बट ये ग्लोबल वाला थीम स्टोर आपको मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छे से वर्किंग है। नाउ कैमरा डिपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है लाइका का कैमरा और यहाँ पे वीडियोस के अंदर आओगे तो फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक का ऑप्शन है, सुपर मैक्रो वगैरह है। और एक चीज़ और आपको दिखा देता हूँ, पोर्ट्रेट मोड वर्किंग है, इवन स्लो मोशन वीडियोस भी आपकी यहाँ पर वर्किंग रहने वाली है। So slow motion videos I think आपका वर्क नहीं करेगा, सो स्लो मोशन के अंदर आपको इशू आएगा, ये क्रैश कर रहा है, मे भी कुछ और मोड्स भी आपके वर्क ना करें। एंड उसके अलावा इस रोम की जो स्मूथनेस है वो आपको मैं चेक करवा देता हूँ, तो कुछ इस तरीके से आपको ऑप्टिमाइजेशन मिलती है। और स्मूथनेस के मामले में यहाँ पर आपको रोम के अंदर कोई भी इश्यूज नहीं आने वाले, जो स्मूथनेस है वो काफ़ी अच्छी है। एंड इवन जो ऐप ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की स्पीड है वो भी आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। एज यू कैन सी जो रैम मैनेजमेंट वगैरह है वो भी काफ़ी अच्छा आपको मिलेगा। ऑप्टिमाइजेशन आपको in terms of UI experience काफ़ी बेटर मिलती है। जस्ट एक शिकायत है मेरी यहाँ पर, जो आपका कैमरा ऐप आप ओपन या फिर क्लोज करते हो तब आपको थोड़ा सा लैग फील हो सकता है, अदरवाइज रोम के अंदर कहीं भी मेरे को मेजर लैग या फिर इश्यूज देखने को नहीं मिले। अगर मैं बीजीएमआई की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपको 90 एफपीएस मिल जाता है, बाय डिफॉल्ट ही मिलेगा, आप 90 एफपीएस के ऊपर आप बीजीएमआई प्ले कर सकते हो। बट अनफॉर्चुनेटली ये जो रोम है उसके अंदर आपको यहाँ पर थोड़े फ्रेम ड्रॉप्स फेस करने पड़ सकते हैं, थोड़े यहाँ पर गेमिंग के अंदर हल्के फुल्के फ्रेम ड्रॉप्स आएंगे और 90 एफपीएस के अंदर ये जो है उतना खास परफॉर्म नहीं करती। तो अगर आप 60 एफपीएस के अंदर खेलना चाहते हो तो कर सकते हो गेमिंग यहाँ पर, बट जो टेम्परेचर है 90 एफपीएस के साथ वो भी उतना खास राइज नहीं हुआ था, बट यहाँ पे जो फ्रेम ड्रॉप्स है वो मेरे को देखने को मिले थे। सो ये ओवरऑल आपको जो है एक्सपीरियंस मिलता है इस MIUI SR के क्वार्क एडिशन के बीटा अपडेट का पोको x3 Pro के लिए। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करके जाना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। मिलेंगे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।